A, B, C, D अब मैं आपको कुछ अंग्रेजी के लेटर्स नहीं सिखाने की कोशिश कर रहा है A, B, C, D का मतलब होता है American Born Confused Daces शायद आपने इसके बारे में सुना हो लेकिन मैं आज आपको थोड़ा ससके बारे में डिटिल में बता देता हूँ A, B, C, D वो लोग हैं जिनके माता-पिता इंडिया से गए या South Asian countries है जिसमें आप श्री लंगा ले सकते हैं नेपाल ले सकते हैं, पाकिस्तान ले सकते हैं अफगानिस्तान ले सकते हैं जो South Asia के जो countries हैं यहां से गए हुए जो लोग हैं, उनके जो बच्चे पैदा होते हैं उनको A, B, C, D बोला जाता है क्योंकि हम सब लोग देसी हैं और हमारी जो सोच है वो देसियों जैसी है क्योंकि हम सब का जो सोचने का तरीका है या जो हमारा culture है वो काफी कुछ एक सासा है तो हम लोग इस culture के लोग हैं हमको ये culture बेतर लगता है और हम इसमें comfortable हैं और हम चाहते हैं कि जो हमारे आगे आने वाले generation है वो उसी culture को follow करें लेकिन होता क्या है कि अमेरिका वहाँ पर जो culture है या जो सोच है या जो वहाँ पर रह रख सकते हैं लेकिन जब हमारे बच्चे बहार जाते हैं और बच्चे भही पैदा हुए और वो अपने आपको American समझते हैं तो वो लोग जो है वो अमेरिका के culture को accept करने के कोशिश करते हैं वो उस culture को ही समझते हैं लेकिन अपने घर में जावाते हैं तो हम उनको अपना द confusion आता है इस चक्कर में उनकी जो personality है वो कहीं कहीं ना की बहुत ज़्यादा effect होती है और definitely बहुत ज़्यादा जो conflicts होते हैं वो इस वज़े से होते हैं तो इनको बला जाता है American born confused daces ABCD तो इसको ठीक करने का तरीका क्या है और इसको ठीक करने का बहुती common sense वाला तरीका है culture है वो महाँ पर नहीं लगा सकते क्योंकि वो उचित नहीं है आप उन बच्चों के साथ वो परशानी एक बहुत बड़ी create कर दोगे को कि बच्चे जब है उस समाज में रहेंगे उस society में रहेंगे को कि वो बहुत different society है तो अगर आप बच्चों को South Asian culture सिखाने की कोशिश क करोगे या आप उनके पर वो force करोगे तो बच्चे परशान हो जाएंगे को कि वो culture भारे कारे नहीं करने वाला वो कारे इंफर आपके लिए भी नहीं करेगा ठीक से आप अपने घर में तो रख सकते वो भार नहीं कारे करेगा लेकिन आपने South Asia का culture देख रखाए को कि आप आप महां पर रहे हो लेकिन आपके बच्चे ये बात नहीं समझ सकते तो आपको कोई ना कोई एक ऐसी मिडवे लेके आनी है कि जहां पर आप भी comfortable हो तो इसमें आपको थोड़ा सा compromise करना पड़ेगा और उस देश का culture को कि वो आपने उस वाले देश को अपना माना है आप देश में गए तो आपको इस वाले देश के culture को accept करना ही पड़ेगा कोई और option नहीं है लेकिन आप जिस देश से गहीं हमां का भी आप culture रख सकते हो तो आप कहीं ना कि मिडवे में आ सकते हैं आपके जो बच्चे हैं वो definitely जो वहां का culture है को कि वो American है तो वो इस वाले culture को ज्यादा comfortable feel करेंगे उस वाले culture में तो आप उनको freedom देश सकते हो वो हर परिवार का अपना एक तरीका होगा कहीं ने कहीं आप एक ऐसी मिडवे देख सकते हैं जहां पर आप और आपका जो next generation है वो comfortable है अब यह तो हो गए ABCD अब इसके बाद एक और नए टाप के लोग आते ना वो New Zealand जा पाए या कोई और बाहर का जो country है वहाँ जा पाए लेकिन वो इंडिया में रहे गए वो यहीं फाज गए तो वो अपने आपको American समझने लगते हैं वो उस तरीके से बात करने लेगेंगे उसी slang में बात करने लेगेंगे अपने जो कपड़े पहनेंगे वैसी पहनेंगे अपनी सोच भी वैसी रखेंगे तो यह हैं confused American देशी और इंको कहीं बार coconut भी बोला जाता है तो यह confused American देशी हैं जो इस देश में रहे गए लेकिन अमेरिका जाने की तमना रहे गई या केनड़ा जाने की तमना रहे गई और अगर वो महां नहीं जा पाए तो इस देश में ही अपने आपको अमेरिकां समझके उसी तरीके से कारे करते हैं और जो टाम जैसे हम लोगों ने ABCD जो हमारे लिए है जो जो चाइना के लोग है उनके लिए ABC अमेरिकन बॉन चाइनीज तो वहां पर भी वह सेम प्रॉलम है को चाइना का भी जो कल्चर है वो अलग है अमेरिकन कल्चर से और वहां पर भी छोटे मुटे कंफलिक्स होते हैं लेकिन वह अगली जर्नेरेशन के बाद चीज़ें सौल हो जाती है को कि वह प्योर अमेरिकन से हैं और वह अमेरिकन की तरह ही सोचते हैं सही मैं इंदा एंड जो होना है कि घर के अंदर शांत करती रहे और आप अपने कार्यों को बेहतर तरीक से भार जाके भी कर सकें तो कहीं न कहीं आपको मिडवे लेके आने की जरूरत है